हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Sarkari Exam Wala पे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं UPSSSC के लिए, जो यूपी में एक syllabus के बारे में इंफॉर्मेशन आई है। न्यूज़पेपर में आप देखने को मिल रहा होगा, कई तरह के न्यूज़पेपर में आ रहे हैं कि परीक्षा होने वाली है, एग्ज़ाम कब से कराया जा रहा है, ये सारी सूचनाएं आ रही हैं। तो उसी के तहत एक और सूचना आई है जिसमें प्रारंभिक जो आहर परीक्षा यानी कि पेट परीक्षा पीईटी, ठीक है, उससे रिलेटेड जो syllabus है उसके बारे में जानकारी दी गई है। तो उसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरीके से ये एग्ज़ाम होगा, कितने क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और कितने चरण में एग्ज़ाम होगा, उसके साथ साथ आने वाले एग्ज़ाम के लिए माइनस मार्किंग रहेगा या नहीं, तो इसी के बारे में हम लोग यहाँ पर जानने वाले हैं। तो आप लोग यहाँ पर ध्यान से देख सकते हैं, लिखा हुआ है प्रारंभिक आहार परीक्षा का पाठ्यक्रम तय। देखिए, जितनी भी न्यूज़ आ रही है वो कहीं ना कहीं लोगों के तरफ से आ रही है, जो भी वहाँ पर संस्थान में मौजूद है, तो उनके थ्रू जो है न्यूज़पेपर को मिला है, तो उन्होंने ये पाठ्यक्रम बताया है। हालांकि जो मेन syllabus है वो आप इसको एक आइडिया के रूप में रख सकते हैं, लेकिन जो मेन syllabus है, जब आपका नोटिफिकेशन आ जाएगा, जब आपको बताया जाएगा कि वैकेंसी इतनी आई है, इन इन पदों के लिए इतनी वैकेंसी है, तब जाके आप फाइनल एक syllabus को समझिएगा। लेकिन फिर भी एक रूपरेखा आपको यहाँ पर देखने को मिल सकती है, तो एक आधार बना के आप इस तरीके से आप समझ सकते हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए कि UPSSSC की जो एग्ज़ाम होगी उसमें इंटर स्तर तक की परीक्षाएं होंगी, यानी कि जो आपका एग्ज़ाम होगा वो लगभग इंटर लेवल का होगा। उसमें 120 मिनट जो है आपको मिलेंगे प्रश्न को हल करने के लिए और 100 प्रश्न उसमें दिए जाएंगे। तो आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कि ये परीक्षा कितने चरणों में होगा, तो उसके बारे में डिटेल पे यहाँ से जान लीजिए। ये जो परीक्षा है ये आपका दो स्तर पे होगा। पहली जो परीक्षा होगी, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहली जो परीक्षा होगी वो आपकी प्रारंभिक आहरी परीक्षा होगी, ये ऑफलाइन परीक्षा होगी, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि द्विस्तरीय परीक्षा है जिसमें पहले ऑफलाइन परीक्षा होगी, प्रारंभिक आहर परीक्षा, इसके बाद मुख्य परीक्षा होगी। मुख्य परीक्षा के जरिए जो है चयन किया जाएगा। यानी जो प्रारंभिक परीक्षा होती है उसमें देखा जाता है कि जो स्टूडेंट है, जो विद्यार्थी हैं, जो एस्पिरेंट हैं, वो एलिजिबल हैं कि नहीं सेकंड परीक्षा के लिए। फिर सेकंड परीक्षा के आधार पर ही मेरिट आपकी बनती है, फाइनल सिलेक्शन होता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि पेट जो है आपका दो तरह से होगा। पहला होगा प्रारंभिक परीक्षा जिसमें ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें आपको 100 सवाल दिए जाए दिए जाएंगे और 120 मिनट यानी कि 2 घंटे का समय आपको मिलेगा। तो यहाँ पर आप ये भी जान लीजिए कि 2 घंटे का पेपर होगा आपका। अब इस पेपर में क्या-क्या पूछे जाएंगे उससे पहले ये जान लीजिए कि इसमें निगेटिव मार्किंग रहेगी या नहीं। तो याद रख लीजिए आप लोग कि एक चौथाई अंक यहाँ पर निगेटिव मार्किंग रखा गया है, यानी कि वन बाई फोर्थ नंबर आपका निगेटिव मार्किंग के रूप में है। इसके बाद ये भी जान लीजिए कि यहाँ पर जो परीक्षा है उसमें कौन-कौन से syllabus से रिलेटेड चीज़ें हैं। तो देखिए, पहले स्टार्टिंग में ही बता दिया गया कि जो पेट परीक्षा होगी वो आपकी इंटरमीडिएट स्तर की होगी, ठीक है। <clears throat> इसमें आपके जीके से रिलेटेड यानी कि सामान्य ज्ञान से रिलेटेड, फिर आपके जनरल साइंस यानी कि सामान्य विज्ञान से रिलेटेड क्वेश्चंस आएंगे। उसके बाद जनरल हिंदी जो कि आपका आता रहता है तो वो भी आपका आएगा। उसके साथ साथ आपके अपठित गद्यांश यानी कि जो आपके गद्यांश होते हैं उसमें से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे उसी गद्यांश से रिलेटेड, तो वैसे क्वेश्चंस भी आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे।
उसके साथ साथ प्रारंभिक गणित, यानी कि जिस तरीके से टेंथ लेवल के जो मैथ्स पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में, जैसा कि आपके लेखपाल वगैरह में पूछा जाता है, तो उसी तरीके से क्वेश्चंस इसमें आएंगे आपके मैथ के भी। उसके साथ साथ तार्किक योग्यता यानी कि रीजनिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और यहाँ पर एक चीज़ और आपको ध्यान में रखना है कि आंकड़े और ग्राफ से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, यानी ग्राफ से विश्लेषण करने के क्वेश्चंस भी यहाँ पर पूछे जाएंगे। तो ये भी आपको ध्यान में रखना है कि इसी तरीके से पैटर्न आपके होंगे। तो ये आपका पेट के बारे में है जो आपका एग्जाम होगा, तो ये आपको ध्यान में रखना है। अब देखिए यहाँ पर एक इन्फॉर्मेशन और इंपॉर्टेंट दे दिया गया है कि जो आपका पाठ्यक्रम है वो अंतिम फैसला शासन के आधार पर ही, शासन के निर्देश पर ही रखा जाएगा। जब आपका फाइनल आएगा कि ये इतने वैकेंसी आई हैं, इतने पदों के लिए ये वैकेंसी है, तब आप फाइनल पाठ्यक्रम को समझिएगा, ठीक है। लेकिन एक आइडिया, एक रूपरेखा आप जान सकते हैं। हालांकि इसके माध्यम से आपको पता चलता रहता है कि हाँ इस तरीके से चीज़ें हो सकती हैं। एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है कि फरवरी के लास्ट तक उम्मीद की जा रही है कि वैकेंसी आएगी। यूपी में बहुत सारी वैकेंसी आने वाली है, तो आप वेट करिए फरवरी तक, तब तक वैकेंसी आ जाएगी। हालांकि चैनल पर बहुत सारे क्लासेस स्टार्ट होने वाले हैं, पहले भी क्लासेस चल रहे थे। अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो पुरानी क्लासेस को आप देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट बना दी गई है। उसके अलावा आपके नए क्लासेस स्टार्ट होने वाले हैं, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। और इसके अलावा अगर आपको लगता है कि किसी क्लास से रिलेटेड आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए, किसी टॉपिक से रिलेटेड, तो आप कमेंट कर दीजिएगा, उस पर भी वीडियो बनाने की हम पूरी कोशिश करेंगे, ठीक है। तो ये थी आपके लिए इंपॉर्टेंट जानकारी। फिर इन करते हैं क्लास को, वीडियो को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।